हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Samsung Galaxy A twenty one S के Edge Lighting के बारे में। जैसे कि हमने पिछले टॉपिक कवर किया था या एज स्क्रीन के बारे में, और ये भी लगभग उसी सेटिंग में आप लोगों को देखने को मिलता है, बट मैंने सोचा इसके ऊपर भी एक पर्सनल वीडियो बनाया जाए, क्योंकि मैंने देखा कि जब मैं इकट्ठे कुछ टॉपिक को कवर करता हूँ, मतलब एक साथ दो चार टॉपिक कवर करता हूँ, तो अच्छा उतना अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिलता। इसलिए मैंने सोचा कि उन्हें अलग अलग वीडियो बनाया जाए, जिसमें टाइम वेस्ट तो आप लोग को मैं बिल्कुल ज़्यादा नहीं करूँगा, क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा कि मेरी वीडियोस काफ़ी कम मिनट के रहती है, एक दो एम बी, एक दो मिनट हो गया, बहुत हो गया। सो, आज का जो टॉपिक है Edge Lighting से रिलेटेड है। A21s में आप लोग किस टाइप से एज लाइट को इनेबल कर पाएंगे, सब हम इस वीडियो में जानेंगे। वीडियो के साथ आप लोग बने रहे। तो देखिएगा, सबसे पहले इसके लिए आप लोग सेटिंग ओपन करिए, डिस्प्ले सेटिंग में जाना है आप लोग को। यहाँ पे आप लोग को ऑप्शन मिलेगा एज स्क्रीन का, इस पर क्लिक कर देना, ठीक है ना। यहाँ पे आप लोग जैसे क्लिक करेंगे एज स्क्रीन का, यहाँ पे आप लोग को देखने को मिलेगा Edge Lighting का ऑप्शन, ठीक है ना। तो उस ऊपर में तो एज पैनल के बारे में हमने ऑलरेडी बता दिया आप लोग को, एज स्क्रीन पे क्लिक करना है आप लोग को, और यहाँ पे इसको ऑन कर देना। जैसे आप लोग इसको ऑन करेंगे, यहाँ पे एनिमेशन के माध्यम से आप लोग को बताया भी जा रहा है कि ये फीचर किस टाइप से वर्क करता है, ठीक है ना। यहाँ पे आप लोग इसकी इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं। यहाँ पे आप लोग को लाइटिंग का स्टाइल दिखा दूँ मैं, तो इस टाइप का ये वर्क करता है। Basic, wave, bubble, multi colour, heart, fireworks, eclipse, echo. कुछ कुछ ऐसे रहते हैं ना यार कि समझ भी नहीं आते इंसान को। Multi colour, glow, glitter, echo, spotlight वगैरह वगैरह। कस्टमाइज़ का ऑप्शन है क्या? शायद यहाँ पे कस्टमाइज़ का ऑप्शन नहीं, बट हाँ बेसिक्स की बात करूँ तो यहाँ पे आप लोग को जो है फीचर्स काफ़ी बेटर मिलते हैं, मतलब कि Edge Lighting ऐसे मिलते हैं कि काफ़ी अच्छा काम यहाँ पे आप लोग का हो जाएगा। इसको डन कर दे, इसको साइड कर देते हैं। एप्लीकेशन वगैरह आप लोग यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं कि भाई जिस भी एप्लीकेशन में नोटिफिकेशन प्राप्त हो तो वहाँ पे हमें Edge Lighting यहाँ पे देखने को मिल जाए, तो यहाँ पे आप लोग एप्लीकेशन वगैरह चूज़ कर सकते हैं, जो भी एप्लीकेशन आप लोग यूज़ करना चाहते हैं। सो Edge Lighting की बात करें तो यहाँ पे आप लोग well screen is on, screen on में अगर ऑन करना चाहते, लाइटिंग ऑन करना चाहते हैं तो आप लोग फर्स्ट वाला ऑप्शन क्लिक करिए। अगर ऑफ में करना चाहे ऑफ में करना सकते हैं, अगर ऑलवेज मतलब कि दोनों में ऑन करना चाहते हैं ऑलवेज आप लोग सेलेक्ट कर लीजिएगा बिना किसी परेशानी के। यहाँ से आप लोग इसको इनेबल डिसेबल कर सकते हैं, और अगर यहाँ पे अपडेट वगैरह करना चाहते हैं अपडेट कर सकते हैं, क्योंकि अपडेट में क्या होता है ना, पिछली वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि अपडेट में क्या होता है कि कुछ कुछ नया फीचर यहाँ पे हमें मिलता है तो वो आप लोग को अपडेट में प्राप्त हो सकता है। सो गाइस, जो टॉपिक था हमने कवर कर लिया है, उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.